तो लास्ट क्लास में अपने ने लास्ट टाइम एक क्वेश्चन दिया था मैंने, अपने बाइनोमियल सीरीज़ पढ़ रहे थे तो एक सवाल था ये वाला, क्या? समीशन माइनस वन का power r N C R upon r plus one into r plus two r का value zero to n this is equal to one upon n plus two ऐसा कुछ प्रूव करना था। तो ये देखते कैसे होगा। अब देखो एनसीआर के डिवाइड में है तो डिवाइड वाले के लिए वही, पहले तो n plus one C r plus one upon N C R this is equal to होता है n plus one upon r plus one तो यहाँ से इसको इधर ले जाए, इसको इधर लाएँ तो ये देखो अपना क्या बन जाएगा, ये वाला, ये बन जाएगा n plus one C r plus one upon n plus one is equal to N C R upon r plus one अब n plus one C r plus one ये वाला N C r upon r plus one इसकी वैल्यू ये वाला, इसकी वैल्यू रिप्लेस कर सकते हैं n plus one C r plus one upon n plus one तो ये बन जाएगा अपना ये वाला, ये बन जाएगा समीशन माइनस वन का power r into n plus one C r plus one upon ये आ जाएगा n plus one into r plus two r का वैल्यू ज़ीरो टू एन अब ये वाला तो चलो कांस्टेंट में कन्वर्ट हो गया, ये वाले को, इस वाले की बात करते हैं। इस वाले में दोबारा फॉर्मूला लगाते हैं तो ये क्या बनेगा? N plus two C r plus two upon n plus one C r plus one is equal to n plus two upon r plus two ऐसा लिख सकते हैं। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो ये बनेगा n plus two C r plus two upon n plus two is equal to n plus one C r plus one upon r plus two तो ये वैल्यू यहाँ रिप्लेस करें तो ये बन जाएगा समीशन आर का value zero to n minus one का power r n plus two C r plus two upon में आ जाएगा n plus one n plus two अब नीचे वाला कांस्टेंट बन गया तो इस एक्सपेंशन को ओपन करें तो ये वाला मैं यहाँ लिख रहा हूँ इस साइड पे, ठीक है ना? तो ये देखो ओपन करते हैं तो ये है one upon n plus one n plus two और ये वैल्यू ज़ीरो रखते हैं तो ये बनेगा n plus two C two minus n plus two C three plus n plus two C four इस टाइप का कुछ बन जाएगा। अब अपने को n plus two C two minus alternate minus plus है तो शुरू से लास्ट तक की वैल्यू होती है ज़ीरो ये हमने को मालूम है। कैसे? हमें ये मालूम है कि n plus two C zero minus n plus two C one plus n plus two C two minus n plus two C three up to ये वाला वैल्यू जो होता है, क्या होता है? ज़ीरो हमें यहाँ से आगे तक का वैल्यू चाहिए तो इसका मतलब ये वाले बचे हुए पार्ट को उठा के उधर ले जाते हैं। अगर उधर लेके जाएँगे तो ये वाला देखो, ऊपर वाला हटा रहा हूँ मैं।
अगर ये वाले पार्ट को उधर लेके जाएँगे तो ये बन जाएगा n plus two C two minus n plus two C three minus n plus n plus two C four, ये वाला वैल्यू बन जाएगा। इसको इधर लेके जाते हैं तो n plus two C one minus n plus two C zero, इसका वैल्यू हो गया n plus two minus one, तो ये आ जाएगा n plus one के इक्वल। अब n plus one के इक्वल आ गया तो ये वाला वैल्यू अगर हम यहाँ रिप्लेस करते हैं तो ये अपना बन जाएगा, ये वाला एक्सपेंशन यहाँ पे आ जाएगा n plus one upon n plus one n plus two, तो ये आ जाएगा one by n plus two. तो ये हम ऐसे सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो क्या हुआ, दो बार लग गया। ऐसे ही मान लो यहाँ पे r plus two r plus three भी होता तो तीन बार सॉल्व करना पड़ता, ठीक है ना। तो ऐसा हम ध्यान रखना कि ये कैसे सॉल्व करना है ये। अब आगे बढ़ते हैं अपने, हमने इसके अलावा पढ़ा था बाइनोमियल सीरीज पढ़ ली थी कि upper index variable lower index same या lower index variable upper index same type का, दोनों पढ़ लिए थे। अब अपने इसी में आगे बढ़ते हैं। अब देखो अपने इसी में बात करते हैं, एक नेक्स्ट टॉपिक होता है product of binomial coefficient. Product of binomial coefficient, जैसे एक एग्जांपल ले रहा हूं मैं, प्रोडक्ट ऑफ बाइनोमियल कोफिशिएंट क्या एन सी जीरो, अच्छा इसमें एक चीज याद भी होनी चाहिए, क्या ये वाला एन सी जीरो का स्क्वायर प्लस एन सी वन का square plus N C to का square up to N C N का स्क्वायर, ये होता है टू एन सी एन। ये भी अपने प्रूफ भी करेंगे, लेकिन एक बार डायरेक्टली भी याद होना चाहिए, काम आ जाता है। एन सी नॉट प्लस ये वाला अप टू ये होता है टू एन सी एन, सबके बाइनोमियल कोफिशिएंट्स के स्क्वायर का एडिशन होता है टू एन सी एन। अब देखो एक्चुअल में सीरीज क्या हुई, प्रोडक्ट ऑफ बाइनोमियल कोफिशिएंट मतलब N C zero into N C zero plus N C one into N C one plus N C two into N C two up to, ये वाली सीरीज लिख रहा हूं, N C N into N C N. इसका वैल्यू निकालना है अपने को, निकालना है टू एन सी एन। तो देखो दो टाइप की सीरीज है, क्या यहां पे क्या हो रहा है, लोअर इंडेक्स का, दोनों के लोअर इंडेक्स का डिफरेंस क्या है, सेम है। तो मैं इसको ऐसा बोल रहा हूं, दो टाइप है, टाइप वन क्या, difference of lower index are same. हर किसी टर्म में लोअर इंडेक्स का दोनों का डिफरेंस क्या है? इक्वल है। यहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो, यहाँ भी क्या है? जीरो। तो ऐसी सीरीज में क्या करते हैं हम, ये ऐसा है तो हम क्या करते हैं, एक बार वन प्लस एक्स का पावर एन का एक्सपेंशन लिखते हैं। वन प्लस एक्स का पावर एन का एक्सपेंशन आ जाएगा N C zero plus N C one into x plus N C two into x square plus N C three into x cube up to N C N into x का पावर एन बन जाएगा। अब इसी एक्सपेंशन को ऐसा एक्स प्लस वन का पावर एन का एक्सपेंशन लिखते हैं वापस। अब ये आ जाएगा एन सी जीरो एक्स का power n plus N C one x का power n minus one plus N C two x का power n minus two up to last में आ जाएगा एन सी एन टाइप का, ऐसा बनेगा। अब अपने को ये बनाना है N C zero into N C zero, तो हम क्या करते हैं, इसको इसको क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो इसमें हम मतलब देखो मल्टीप्लाई करोगे तो जैसे N C zero N C two से मल्टीप्लाई होगा तो N C zero N C two आ जाएगा, N C two N C one आ जाएगा, बहुत सारे टर्म्स आएँगे। हमें चाहिए अपना आंसर, हमारा आंसर है N C zero into N C zero, N C one into N C one, N C two into N C two. तो ये कब बनेगा, जब देखो ये एन सी जीरो इस एन सी नॉट से मल्टीप्लाई हो, इससे मल्टीप्लाई होगा तो ये बनेगा एन सी नॉट का स्क्वायर इंटू एक्स का पावर एन। ऐसे ही N C one into N C one ये बनेगा जब ये दोनों मल्टीप्लाई हो, ये दोनों मल्टीप्लाई होंगे तो एन सी वन का स्क्वायर इंटू एक्स का पावर एन। ऐसे ही नेक्स्ट वाला एन सी टू इंटू का स्क्वायर इंटू एक्स का power n up to last में एन सी एन इंटू का स्क्वायर इंटू एक्स का पावर एन, इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो, तो इसका मतलब हमारा जो आंसर है राइट हैंड साइड में आपस में दोनों को मल्टीप्लाई करने पे क्या है, ये शायद आंसर जो है ये कोफिशिएंट ऑफ क्या है, एक्स पावर एन है। इसका मतलब लेफ्ट हैंड साइड में मल्टीप्लाई करने पे क्या होना चाहिए, coefficient of x power n रहना चाहिए। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या बनेगा, ये वन प्लस एक्स का पावर टू एन, इसमें क्या निकालना है, एक्स का पावर एन का कोफिशिएंट जो कितना हो जाएगा टू एन सी एन। तो एक तो ये टाइप की सीरीज हुई कि कैसे सॉल्व करते हैं कि हमें सीरीज में ये पहचानना है प्रोडक्ट ऑफ Binomial सीरीज में कि difference of lower index same होगा या डिफरेंस ऑफ, जब अभी दूसरे की बात करते हैं, difference of lower index same हो तो क्या करते हैं, एक बार वन प्लस एक्स का पावर एन का एक्सपेंशन लिखते हैं, एक बार एक्स प्लस वन का पावर एन का एक्सपेंशन लिखते हैं। अब दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो अब डायरेक्टली देखने की कोशिश करते हैं कि ये कब बन रहा है। एन सी ज़ीरो का square plus N C one का स्क्वायर ऐसा है। तो अब हमें ये बनाना है तो N C zero into N C zero multiply होगा तो एक्स का पावर एन का कोफिशिएंट आएगा। ऐसे ही N C one into N C one multiply होगा तो भी एक्स का पावर एन का कोफिशिएंट आएगा। ऐसे ही N C N into N C N multiply होगा तो एक्स का पावर एन का कोफिशिएंट आया। इसका मतलब हमारा जो आंसर है वो एक्स का पावर एन का कोफिशिएंट है इन दोनों के मल्टीप्लीकेशन में। इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, एक्स का पावर एन का कोफिशिएंट निकाला, that is आ गया टू एन सी एन। तो ये वाला ऐसा रहेगा सॉल्व करने का मेथड। अब इसी में टाइप टू की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है ना। टाइप टू इसमें क्या होता है इसी सीरीज का कि addition of lower index is same, difference नहीं, एडिशन कि अपने पास क्या हो, addition of lower index are same, ऐसा हो। मतलब अब इसको मैं वैसे लिख रहा हूं क्या, अब एडिशन ऑफ लोअर इंडेक्स जैसे N C zero into N C N plus N C one into N C N minus one plus N C two into N C N minus two up to N C N into N C zero, ऐसा है। तो इसमें देखो सब में लोअर इंडेक्स का एडिशन क्या है, सेम है, इसमें भी एन है, इसमें भी एन है, इसमें भी एन है। तो अब हम क्या बोलते हैं इसके लिए ए, क्या करते हैं, पहले वन प्लस एक्स का पावर एन का एक्सपेंशन लिखते हैं। क्या बनेगा ये, N C zero plus N C one x plus N C two x square up to, ये बनेगा लास्ट में एन सी एन एक्स का पावर एन बन जाएगा। अब इसी का एक्सपेंशन को दोबारा लिखो, वन प्लस एक्स का पावर एन, तो ये आ जाएगा N C naught plus N C one into x plus N C two into x square up to N C N into x का पावर एन, ऐसा बन जाएगा। अब क्या करते हैं अपने, हमें बनाना है N C naught into N C N. ये तभी बनेगा जब ये फर्स्ट वाला किससे मल्टीप्लाई होगा, लास्ट वाले से। तो कौन सा कोफिशिएंट आएगा, एक्स का पावर एन। एक और टर्म इसमें पीछे वाला लिख रहा हूं, क्या, plus N C N minus one x का पावर एन माइनस वन। अभी देखो दूसरा N C one to N C N minus one बनाना है, ये तभी बनेगा जब अपना ये वाला, ये वाला जाके इससे मल्टीप्लाई होगा। ये वाला अगर इससे मल्टीप्लाई होगा तो N C one into N C N minus one तो बनेगा, साथ ही साथ किसका कोफिशिएंट आएगा, एक्स का पावर, ये एक्स है यहाँ एक्स का power n minus one, x का पावर एन का। ऐसे ही लास्ट वाला ये वाला क्या कि N C एन इंटू ये वाला। अगर ये वाला मल्टीप्लाई होगा तो लास्ट वाला टर्म बन जाएगा। अगेन x का पावर n का कोफिशिएंट आएगा। ठीक है ना? N C naught into N C N x का पावर n तो इसका मतलब हमारा जो आंसर है, वो क्या है? X का पावर n का कोफिशिएंट है। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, क्या बनेगा? ये बनेगा वन प्लस एक्स का पावर टू एन तो इसमें क्या निकालना है? X का पावर n का कोफिशिएंट कितना हो जाएगा? टू एन सी एन ऐसा हो जाएगा। ठीक है ना? तो इसका मतलब डिफरेंस सेम हो तो एक सीरीज़ वन प्लस एक्स की पावर एन लिखो, एक एक्स प्लस वन की पावर एन लिखो, और अब उनके मल्टीप्लीकेशन में देखो हमारा आंसर कौन सा कोफिशिएंट बनता है। और अगर एडिशन सेम हो तो दोनों सीरीज़ सीधी लिखो, और अब इसमें देखो कि x की पावर मतलब हमारा आंसर कौन सा x का पावर का कोफिशिएंट बनता है। ठीक है ना? अब किसी को ये डाउट हो रहा हो कि ये वाला आंसर तो वही आ रहा है जो पिछली बार आया था तो ये सीरीज़ भी तो वही है पूरी की पूरी। क्यों? क्योंकि मैं एनसीएन को क्या लिख सकता हूँ? ये एनसी नोट तो ऐसे रहने देता हूँ, क्या मैं इसको एनसी नोट लिख सकता हूँ? ऐसे ही ये एनसी वन है, इसको एनसी वन लिख सकता हूँ। नेक्स्ट वाला एनसी टू है, इसको भी एनसी टू लिख सकता हूँ अप टू एनसीएन है, इसको भी एनसीएन लिख सकता हूँ। तो ये वही सीरीज़ तो लिखी है मैंने, और अब ये सवाल भी देखो क्या बन गया, डिफरेंस सेम वाला। तो हम ऐसा भी कर सकते हैं, या तो हम दोनों मेथड याद रखें कि एडिशन सेम है या डिफरेंस सेम है तो कैसे करते हैं, और अगर दोनों याद नहीं रखने हैं तो कोई एक डिफरेंस वाला याद रखो, पहला वाला टाइप, ये टाइप टू है, पहला वाला याद रखो, और उसी में हर किसी को अगर एडिशन सेम आ गया तो उसको डिफरेंस में बना लेना। कैसे? एक वाले को चेंज कर देना, अपने आप क्या बन जाएगा, अपना डिफरेंस वाला बन जाएगा। ठीक है ना? तो एन सी नॉट का स्क्वायर प्लस एन सी वन का स्क्वायर प्लस एन सी टू का square up to N C N का स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा, टू एन सी एन हो जाएगा। ठीक है ना? अब इसी में एक दो सवाल ट्राई करते हैं। ठीक है ना? थोड़ा अच्छा क्लैरिफाई हो जाएगा उससे। जैसे यही अपने ट्राई कर रहे हैं, क्या? N C naught N C three plus N C one N C four plus N C two N C five up to N C N minus three N C N. अभी देखो, ये जो सीरीज़ है इसमें लोअर इंडेक्स जो है का डिफरेंस शायद क्या है, इक्वल है। डिफरेंस इक्वल है तो इसका मतलब एक सीरीज़ वन प्लस एक्स का पावर एन लिखा, क्या बन जाएगा, N C zero plus N C one into x plus N C two into x square plus N C three into x cube up to N C N into x power n बन जाएगा, ऐसा हो जाएगा। और एक सीरीज़ उल्टा लिखा x plus one power n, तो ये बना N C naught into x power n plus N C one into x power n minus one plus N C two into x power n minus two plus N C three into x power n minus three up to last में N C N into x power zero. अब इसी में मैं यहाँ पे एक और टर्म लिख रहा हूँ ताकि थोड़ा क्लैरिफाई और हो जाए। यहाँ पे आया होगा n C n minus three x power n minus three और लास्ट वाला n C n x power n बना होगा। ऐसा बना होगा? तो देखो n C naught n C three बनाना है मेरे को। तो n C naught n C three तब बनेगा जब ये और ये मल्टीप्लाई होंगे। ये और ये मल्टीप्लाई होंगे तो कौन सा कोफिशिएंट आ रहा है? X का पावर n minus three का। ऐसे ही एन सी वन इसके आगे वाला करोगे तो भी x का पावर n minus three का ही आएगा। ऐसे लास्ट में देख लो n C n minus three और एन सी एन ये मल्टीप्लाई करोगे तो कौन सा कोफिशिएंट आएगा? X का पावर n minus three का। इसका मतलब हमारा जो आंसर है वो इन दोनों के मल्टीप्लीकेशन में x का पावर n minus three का कोफिशिएंट है। किसमें? वन प्लस एक्स का पावर टू एन में। तो आंसर हो जाएगा two n C n minus three. और इसी को हम लिख सकते हैं और two n C n plus three. दोनों में से कोई भी आंसर लिखा हो, दोनों के दोनों आंसर वैलिड है, ठीक है ना। तो डिफरेंस ऑफ Binomial सीरीज के लिए हम ऐसा सॉल्व करते हैं ऑलवेज। अब एक सवाल और देखते हैं इसी में, अल्टरनेट माइनस प्लस वाला, कि अल्टरनेट माइनस प्लस आ रहा हो तो कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो जैसे सपोज लिखा हो अपने पास यही एन सी नॉट का square minus N C one का square plus N C to का square minus N C three का square up to minus one का power n N C N का स्क्वायर। तो अल्टरनेट माइनस प्लस से कोई वो नहीं है, हमें तो बस सीरीज पहचानो कैसी सीरीज है। ये शायद लिखा हुआ है N C naught into N C naught minus N C one into N C one plus N C two into N C two minus N C three into N C three up to minus one का power n N C n into N C n, ऐसा लिखा हुआ है। तो हम कहते हैं देखो क्या हो रहा है, ये वाला लोअर इंडेक्स का क्या सेम है, डिफरेंस सेम है, डिफरेंस सेम है तो इसका मतलब एक सीरीज तो सीधी लिखी जाएगी और एक सीरीज क्या होगा, उल्टा लिखेंगे। लेकिन एक चीज का ध्यान रखना है, अल्टरनेट क्या आ रहे हैं, माइनस प्लस। तो हम क्या करते हैं, एक एक्सपेंशन तो वन माइनस एक्स का पावर एन लिखते हैं, एक एक्स प्लस वन का पावर एन। इससे क्या होगा, अपने आप ये वाले में दोनों क्या, एक क्या हो जाएगा, माइनस आ जाएगा सीरीज में। तो जब भी अल्टरनेट माइनस प्लस आए तो इसका मतलब हमने शुरू शुरू में पढ़ा था ना, अल्टरनेट माइनस प्लस तब आता है जब एक्सपेंशन x प्लस वाई नहीं x माइनस वाई का होता है। तो मैंने क्या लिया, एक expansion x one minus x का पावर एन ले लिया, एक x प्लस वन का पावर एन ले लिया। तो ये बनेगा N C naught minus N C one into x plus N C two x square up to minus one का power n N C N x का पावर एन। अब ये वाला ये वाला हो जाएगा N C naught x power n plus N C one x power n minus one. अब ज़रूरी नहीं है, इसको वन प्लस एक्स लेते तो इसको क्या ले लेते एक्स माइनस वन। तो ये N C two x power n minus two up to last में बनेगा एन सी एन। अब अपने को जो बनाना है वो देखते हैं। N C naught into N C naught तभी बनेगा जब ये दोनों मल्टीप्लाई होंगे। ये दोनों मल्टीप्लाई होंगे तो ये आ जाएगा एन सी नॉट का स्क्वायर एक्स का power n minus N C one into N C one, अगर ये मल्टीप्लाई होंगे तो बन जाएगा माइनस एन सी वन का स्क्वायर एक्स का पावर एन। सिमिलरली लास्ट वाला मल्टीप्लाई होगा तो ये क्या बनेगा? माइनस वन का power n N C N का स्क्वायर एक्स का पावर एन। इसका मतलब यहाँ से हमारा कौन सा कोफिशिएंट है? Coefficient of x power n है। अब coefficient of x power n निकालना है इन दोनों के मल्टीप्लीकेशन में। इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या बनेगा? वन माइनस एक्स स्क्वायर का पावर एन, इसमें क्या निकालना है? एक्स का पावर एन। अब थोड़ा सा ये जोड़ देते हैं इस पे कि ये जो एक्सपेंशन है इसमें एक्सपेंड करोगे इसको तो x square, x power four, x power six, कैसी टर्म्स आएँगी? इवन टर्म्स आएँगी एक्स की। इसका मतलब अगर मैं बोलता हूँ एन हमारा क्या हुआ? ऑड नंबर हुआ, तो ऐसा हुआ ना सवाल कि वन माइनस एक्स स्क्वायर की पावर पाँच में एक्स का पावर पाँच निकालना है, जबकि इसमें तो सारी की सारी कैसी पावर आएँगी? इवन। तो क्या एक्स का पावर पाँच मिलेगा? कभी नहीं मिलेगा। तो इसका मतलब उसका आंसर क्या हो जाएगा? अगर एन को ऑड है तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? जीरो। और यही अगर एन इवन है, एन इवन होने का मतलब अपना हो गया वन माइनस एक्स स्क्वायर का पावर सिक्स में एक्स का पावर सिक्स। ऐसा तब मिलेगा जब इसको कितना दोगे? तीन, क्योंकि अपने आप ही एक्स का पावर कितना बना देगा? सिक्स। तो इसका मतलब पावर सिक्स है तो जस्ट हाफ़ दिया है, तो इसका मतलब एक्स का पावर एन बनाना है तो इसको कितना देना पड़ेगा? एन बाय टू। तो आंसर बन जाएगा N C N by two into minus one का पावर एन बाय टू। तो माइनस वाले एक्सपेंशन में ऐसा दिमाग में रखेंगे, ठीक है ना। सभी प्लस के चल रहे हो तो ऐसा, और ऑल्टरनेट प्लस माइनस चल रहा हो तो ऐसा सोचेंगे हम, ठीक है ना। तो इस टाइप के सवाल करने का यही तरीका होता है कि डिफरेंस सेम है कि एडिशन सेम है, उसके हिसाब से सीरीज डिसाइड करो कि किस टाइप की सीरीज आएगी और उसके हिसाब से अपने आंसर दे सकते हैं, ठीक है ना। एक और सवाल करते हैं, थोड़ा सा एक अलग है इसमें, जो मतलब है तो कोफिशिएंट का ही, इसी का ही प्रोडक्ट ऑफ सीरीज का, लेकिन थोड़ा अलग है, पर्टिकुलर सवाल है, ठीक है ना। तो हम ऐसा बोलते हैं, जैसे ये है क्या? N C naught into two N C N minus N C one into two N minus two C N plus N C two into two N minus four C N up to ये सीरीज़ चल रही है। अब इस सीरीज़ का आंसर बताना है। अब देखो, यहाँ सीरीज़ में अपने फंस गए। क्या? क्योंकि ना तो अपर इंडेक्स ना तो वो है। लोअर इंडेक्स का एडिशन सेम है, ना लोअर इंडेक्स का डिफरेंस सेम है। दोनों ही बातें नहीं हो रही है। तो हम क्या कहते हैं? अब देखो कैसे सॉल्व करते हैं। पर्टिकुलर सवाल है ये। अदरवाइज़ तो नॉर्मली फिक्स है कि ऐसा सवाल है तो ऐसे ही करेंगे। अब इसमें देखो, हम क्या कहते हैं? इन टर्म्स को देखो। Two N C N two N minus one C two C N two N minus four C N क्या इन तीनों में, इन सब में लोअर इंडेक्स का लोअर इंडेक्स सेम है? है ना? लोअर इंडेक्स सेम है। लोअर इंडेक्स सेम होने का मतलब होता था क्या? कि वो कोफिशिएंट रिप्रेजेंट करता था किसी का। किसका? नीचे वाले का कोफिशिएंट किसके एक्सपेंशन में? ऊपर वाले के एक्सपेंशन में। तो हम इसको ऐसा लिखना चाह रहे हैं कि ये कोफिशिएंट ऑफ़ क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? X power n coefficient of x power n क्योंकि नीचे वाले का कोफिशिएंट होता है किसमें? एन सी नॉट किसके एक्सपेंशन में? वन प्लस एक्स का पावर टू एन में। ठीक है ना? क्योंकि ऊपर वाला एक्सपेंशन होता है। Minus N C one one plus x power two n minus two में। और plus N C two one plus x power two n minus four. Up to यहाँ पे सवाल होना चाहिए एन प्लस वन टर्म। ठीक है ना? तो यही अप टू एन प्लस कितना चल रहा है? वन टर्म्स तक चल रहा है। अब दूसरा आप ये सोचते हैं, देखो बाइन अब यहाँ तक आ गए, अब रुक गए। तो अब अपने ये सोचते हैं, क्या binomial कोफिशिएंट है NC1, NC2, NC3 इसके बगल में ये जो चल रहा है क्या ये जीपी चल रही है? ऐसा बोल सकते हैं। देखो थोड़ा आसान बनाते हैं। अगर मैं वन प्लस एक्स के स्क्वायर को क्या मान लूँ, एक बार y मान लूँ तो एन सी नॉट वाई का power n minus N C one Y का power n minus one plus N C two Y का पावर एन माइनस टू क्या ये इस टाइप की सीरीज़ चल जाएगी? अब Binomial कोफिशिएंट के बगल में जीपी चल रही होती है तो वो क्या होता है? एक binomial एक्सपेंशन होता है, ये हमने पहले भी पढ़ा था, ठीक है ना? और जीपी कैसी है? डिक्रीज हो रही है, तो इसका मतलब वो वन प्लस एक्स नहीं, एक्स प्लस वन टाइप का होगा, ठीक है ना? और तीसरी बात, अल्टरनेट प्लस माइनस है, ठीक है ना? अल्टरनेट प्लस माइनस होने का मतलब वो प्लस वाला नहीं, कैसा एक्सपेंशन होगा?
माइनस वाला एक्सपेंशन होगा। तो हम इसका जनरल टर्म लिखते हैं। माइनस वन का इसका जनरल टर्म क्या बनेगा? समीशन आर का वैल्यू ज़ीरो टू एन, ये बन जाएगा N C R C one, इसको हमेशा एन सी आर कहते थे। वन है तो माइनस है तो माइनस वन का पावर are और वाई का पावर क्या बनेगा? एन माइनस आर टाइप का। तो इसको देखते हुए हम डायरेक्टली बोल सकते हैं ये क्या लिखा हुआ है? Y minus one का पावर एन का एक्सपेंशन, क्योंकि इसका जनरल टर्म बनेगा ना N C R minus one का पावर आर, वाई का पावर एन माइनस आर. तो इसका मतलब इसमें हमें क्या निकालना है? एक्स का पावर एन निकालना है। अब y की वैल्यू पुट कर दो तो x का पावर n है, ये आ जाएगा वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर माइनस वन का पावर एन, तो ये आ जाएगा x का पावर एन। अब ये आ जाएगा one plus two x plus x square plus minus one का पावर एन, तो ये और ये क्या हो जाएगा? कैंसिल आउट। और बचे हुए में से एक्स को बना रहा है तो ये बचेगा एक्स का पावर एन निकालना है किसमें से? एक्स का power n into two plus x का पावर एन। अब यहाँ एक्स का पावर एन है, ऑलरेडी बाहर एक्स का पावर एन है, तो इसका मतलब यहाँ से एक्स का पावर कितना निकालना है? जीरो। ऐसा तभी होगा जब इसको कितना पावर दिया जाए? जीरो। तो आंसर हो जाएगा एन सी जीरो एक्स का पावर जीरो टू का पावर एन, तो ये हो जाएगा टू का पावर एन टाइप का। क्लियर है ना? क्या किया पहले मैंने? मैंने बोला ये पर्टिकुलर सवाल है, अच्छा सवाल एक ही टाइप का, two n C n, two n minus two C n, two n minus four C n, ऐसा है तो ना तो हमारा प्रोडक्ट ऑफ Binomial सीरीज तो दिख रही थी, लेकिन उसमें से कोई टाइप नहीं दिख रहा था अपने को, ठीक है ना। अब अपने ये कहते हैं क्या लोअर इंडेक्स का क्या सेम है, डिफरेंस, ये लोअर इसमें इन टर्म्स में लोअर इंडेक्स सेम है, और लोअर इंडेक्स सेम होने का मतलब वो क्या रिप्रेजेंट करता था? कोफिशिएंट, नीचे वाले का कोफिशिएंट ऊपर वाले के एक्सपेंशन में। तो मैंने बोला कोफिशिएंट ऑफ एक्स का power n in n C naught तो ऐसे रहने दिया, ये बन गया वन प्लस एक्स का power two n minus n C one one plus x का power two n minus two plus n C two one plus x का power two n minus four, ऐसा बन जाएगा। अब अब ये ऐसा लग रहा है कि Binomial कोफिशिएंट के बगल में क्या चल रही है? जीपी। तो थोड़ा आसान बनाने के लिए मैंने क्या किया, वन प्लस एक्स के स्क्वायर को वाई मान लिया, ताकि इसको वाई मानोगे तो वाई का पावर एन बन जाएगा। तो एन सी नॉट वाई का power n minus n C one y का power n minus one plus n C two y का power n minus two type का बन गया। अब ये बहुत इजीली दिखने लग गया कि Binomial कोफिशिएंट के बगल में जीपी है, ऐसी जीपी है तो जनरल टर्म लिखा हमने, जनरल टर्म से डायरेक्टली क्लैरिफाई होता है एनसीआर माइनस वन को आर किया तो माइनस वन सेकंड टर्म होगा और वाई क्या होगा? फर्स्ट टर्म, तो इसका मतलब वाई माइनस वन का पावर एन टाइप का एक्सपेंशन बन गया ये। अब इसको सॉल्व किया और डायरेक्टली आंसर निकाला, कितना आ जाएगा? टू का पावर एन। क्लियर है ना ये? तो ये होता है Binomial सीरीज का एक सवाल को सॉल्व करने का मेथड।
अब इसी में नेक्स्ट पॉइंट क्या? अब अपने इसमें बात करते हैं क्या कि अपने को वो निकाल, एक और सवाल की बात करते हैं मतलब जिसमें मैं डिवाइड वाले भी ले रहा हूँ ताकि थोड़ा सा और ये हो कि वन प्लस एक्स का पावर एन अगर ये है क्या C naught plus N C naught plus N C one x plus N C two x square up to N C N x का पावर एन, ऐसा अपने को दिया हुआ है कि ऐसा है। तो हम बोलते हैं कि इसका वैल्यू सी नॉट का एन सी नॉट का square plus N C one का square upon one plus upon two N C two का square upon three up to N C N का square upon N plus one का वैल्यू बताना है। एक डिवाइड वाला भी ले रहे हैं अपने, ठीक है ना। तो अब अपने ये बोलते हैं, देखो कि हो क्या रहा है, डिवाइड में भी चीजें आ रही है। अब डिवाइड में भी चीजें आ रही है तो थोड़ा याद हो, डिवाइड में चीजें वो एचपी वाला होता था और एचपी वाले को अपने वो कन्वर्ट करते थे N plus one C R plus one upon N C R वाले फॉर्मूले से। तो हम इसको, इसका क्या लिखते हैं, जनरल टर्म लिखने की कोशिश करते हैं ताकि नीचे वाले गायब हो जाए। तो ये देखो, ये लिखा हुआ है N C zero N C zero, ये लिखा हुआ है N C one N C one, ये लिखा हुआ है N C two N C two. तो ये ऐसा लग रहा है कि N C zero N C N C zero lower index का डिफरेंस क्या है, सेम। अगर ये नीचे नहीं होता तो मैं डायरेक्टली आंसर लिख देता इसका, लेकिन अभी नीचे है तो इसको क्या करना पड़ेगा, गायब करना पड़ेगा। तो जनरल टर्म ये बनेगा summation N C R into N C R upon R plus one, R का वैल्यू जीरो टू एन के बीच में। अब इस वाले टर्म को क्या करते हैं, गायब करते हैं। इस वाले को दोबारा गायब कैसे करेंगे, हम N C R upon R plus one को मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, इसको हम N plus one C R plus one upon N plus one लिख सकते हैं उस फॉर्मूले से। अब तो इसको ये रिप्लेस किया तो ये बन जाएगा समेशन आर का value zero to N N C R N plus one C R plus one upon N plus one. अब एन प्लस वन कॉन्स्टेंट हो गया, बाहर आ जाएगा तो ये बचेगा one upon N plus one into summation R का value zero to N N C R into N plus one C R plus one. अब इस सीरीज को ओपन करते हैं, थोड़ा आइडिया लगेगा। तो ये बना one by N plus one, ये आ जाएगा N C zero N plus one C one plus N C one N plus one C two up to N C N N plus one C N plus one.
अब इसमें ऐसे लग रहा है कि लोअर इंडेक्स का अगेन डिफरेंस क्या है? इक्वल है। लोअर इंडेक्स का डिफरेंस इक्वल है तो वो सीरीज़ लेते हैं। एक सीरीज़ ले लो वन प्लस एक्स का पावर एन क्या हो जाएगा वन प्लस एक्स का पावर एन एन लिया क्योंकि एन सी ज़ीरो इसके लिए। तो यहाँ n C zero plus n C one into x plus n C two x square up to n C n x का पावर एन बन गया। अब दूसरी सीरीज़ लेंगे उल्टी वाली, x प्लस वन का पावर, लेकिन एन प्लस वन। क्यों? अगर एन लोगे तो एन सी ज़ीरो वाले टर्म आ जाएँगे, जबकि अपने को एन प्लस वन टाइप चाहिए। तो उसके लिए एक्सपेंशन लिया एन प्लस वन वाला। तो ये बनेगा n plus one C zero x का power n plus one plus n plus one C one x का power n plus n plus one C two x का power n minus one up to n C n sorry up to n plus one C n plus one x का पावर ज़ीरो टाइप का बन जाए। अब दोनों के मल्टीप्लीकेशन में देखो ये कब बनता है, वही चीज़ तो ये तब बनेगा जब ये वाला एन सी ज़ीरो और ये मल्टीप्लाई होता है। दो देख लो, बाकी देखने की ज़रूरत नहीं है। N C zero n plus one C one multiply होगा तो एक्स का पावर एन आ रहा है। ऐसे ही ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएँगे तो भी क्या निकल के आ रहा है, एक्स का पावर एन, कि n C one x into n plus one C two, तो ये भी एक्स का पावर कितना आ रहा है एन। ऐसे ही लास्ट वाला मल्टीप्लाई हो जाए तो ये लास्ट टर्म बन जाएगा, दैट इज़ एक्स का पावर एन का कोफिशिएंट। इसका मतलब हमारा जो आंसर है इन दोनों के मल्टीप्लीकेशन में एक्स का पावर एन का कोफिशिएंट है। तो हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो ये बनेगा वन प्लस एक्स का power two n plus one में क्या निकालना है, एक्स का पावर एन, तो कितना हो जाएगा two n plus one C n, ऐसा हो जाएगा। अब two n plus one C n की वैल्यू उठा के यहाँ रखते हैं तो ये फाइनल आंसर जो है इसका बन जाएगा अपने पास, इस सीरीज का फाइनल आंसर बन जाएगा two n plus one C n upon n plus one. ठीक है ना, मतलब ऐसा कोई डिवाइड में आ जाए तो भी क्या हुआ, वो डिवाइड वाले को गायब कर दो, बाकी तो अपनी क्या है सीरीज ही लिखी हुई है, उसको सॉल्व कर सकते हैं। ऐसे मल्टीप्लाई में आ जाए तो भी हम ऐसा सॉल्व कर सकते हैं कि मल्टीप्लाई वाले को गायब कर दो, फिर तो डायरेक्टली क्या लिखी हुई है सीरीज, और उस सीरीज को सॉल्व कर सकते हैं। तो ये binomial सीरीज के डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सवालों को करने का मेथड है। ठीक है ना, अलग अलग सवाल को करने के लिए अलग अलग टाइप के तरीके हैं ये, ये अपने ध्यान रखेंगे।
तो ये होता है बाइनोमियल सीरीज का पार्ट, ठीक है ना। तो ये है बाइनोमियल सीरीज की बात कर रहे थे अभी अपने। अब देखो, अब अपने इसी में चलते हैं आगे। क्या, अब ये वाला मल्टीनोमियल थ्योरम। मल्टीनोमियल थ्योरम का मतलब बाइनोमियल का पार्ट तो हो गया खत्म। अब तीन जो दो से ज्यादा टर्म्स हो उसकी बात करते हैं, या पहले ये नहीं, पहले नॉर्मली पढ़ते हैं। बाइनोमियल की ही बात कर रहा हूँ वापस। Binomial theorem for any index. अब पर्टिकुलर नेचुरल नंबर के लिए तो हमने पढ़ी ली है, तो एनी इंडेक्स मतलब थोड़ा आपने उसको भी ऐसा कहते हैं कि फॉर नेगेटिव और फ्रैक्शनल इंडेक्स, ठीक है ना। Binomial theorem for negative और फ्रैक्शनल इंडेक्स, इसकी बात करते हैं, ठीक है ना। तो अब इसमें अपने ऐसा बोलते हैं क्या, जैसे हमने बाइनोमियल थ्योरम ऑलरेडी पढ़ी है, तो इसमें हम ये कहते हैं, जैसे हम कहते हैं वन प्लस एक्स का पावर एन, नॉर्मली जो पहले वाली थी उसके हिसाब से हमारा ये होता था क्या, N C zero plus N C one into x plus N C two into x square plus N C three into x cube, up to ये टाइप का चलता था, ठीक है ना। अब इसी की सबकी वैल्यूज लिख दो, मतलब N C zero, N C zero होता है वन, एन सी वन होता है एन, एन सी टू होता है N N minus one by factorial two, और एन सी थ्री होता है N N minus one N minus two by factorial three. तो ये वैल्यूज पुट कर दी मैंने, तो ये बनेगा वन प्लस एक्स का पावर एन, क्या बन जाएगा one plus N x plus N N minus one by two factorial plus into x square plus N N minus one N minus two upon three factorial into x cube. ऐसे ही आगे के टर्म्स आ जाएंगे। तो अब देखो यहां तो हम कहते हैं मान लो ऐसा होता कि वन प्लस एक्स का पावर फाइव बाई टू होता, ठीक है ना, तो यहां पुट नहीं कर सकते थे, क्यों, five by two C zero define नहीं होता है। लेकिन देखो क्या यहां पुट कर सकते हैं, यहाँ five by two, five by two, five by two minus one, five by two, five by two minus one, five by two minus two. अगला लिखना हो तो इसी प्रोसेस पे क्या बनेगा, अगला टर्म क्या बनेगा, N N minus one, N minus two है तो N N minus one, N minus two, N minus three upon factorial four into x का पावर फोर।
ऐसा रहेगा। अगला लिखना हो तो अगला लिख सकते हैं। तो ये जो है एक्सपेंशन होता है Binomial थ्योरम फॉर नेगेटिव और फ्रैक्शन किसी भी इंडेक्स के लिए। इवन नेचुरल नंबर के लिए भी वैलिड है कि अगर पाँच होता तो यहाँ पाँच पाँच पुट कर दो तो भी क्या आता, सेम आंसर निकल आता। तो ये चीज ध्यान में रखेंगे, ये होता है binomial theorem for any index. अब कुछ पॉइंट्स, अच्छा ये आगे अपने को ट्वेल्थ में काम आएगा, लिमिट्स पढ़ते हैं जब हम, ठीक है ना, वहाँ पे अपने को दोबारा याद करने को मिलेगा। तो कुछ कुछ पॉइंट्स इसमें, क्या पहला पॉइंट, ये जो सीरीज होती है नंबर ऑफ टर्म्स इसमें कितने होते हैं, इनफाइनाइट होते हैं, ठीक है ना, क्योंकि देखो ये है n minus three, अगले में n minus four, n minus five, n minus six, ऐसे बढ़ता ही जाएगा, बढ़ता ही जाएगा, तो कितने नंबर ऑफ टर्म्स हो जाएँगे, इनफाइनाइट, ठीक है ना। अब कोई बोले कि सर ऐसा तो ये तो उसके लिए वैलिड है, पावर फाइव के लिए वैलिड था कि यहाँ पावर कितना होता, वन प्लस एक्स पावर फाइव होता, तो भी तो इनफाइनाइट टर्म होने चाहिए थे, नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ एन माइनस थ्री आया, अगले में एन माइनस फोर आएगा, उसमें भी फाइव रखोगे तो नॉन जीरो टर्म आएगा, उसके अगले पे एन माइनस क्या आ जाएगा, फाइव, वहाँ फाइव रखोगे तो क्या बन जाएगा वो, जीरो, उसके अगले में n minus five n minus six आएगा, तो एन माइनस फाइव तो है ही है, तो एन माइनस फाइव में एन बराबर फाइव रख दोगे तो क्या हो जाएगा, जीरो, उसके अगले में n minus five, n minus six, n minus seven चला जाएगा, तो भी एन माइनस फाइव है, आगे हर किसी टर्म में एन माइनस फाइव आएगा और एन का वैल्यू फाइव या कोई भी इंटीजर रखने पे वो वहाँ पे किसी पर्टिकुलर वैल्यू के बाद जाके क्या हो जाएगा, जीरो। इसलिए नंबर ऑफ टर्म्स वहाँ फिक्स होते हैं, यहाँ पे नंबर ऑफ टर्म्स क्या होते हैं, इनफाइनाइट। दूसरा, this is valid for mod x less than one. ये जो एक्सपेंशन है mod x less than one के लिए वैलिड होता है। क्यों? क्योंकि इसे x बढ़ रहा है, अगर x का वैल्यू बहुत वन से बड़ा ले लिया, x, x square, x cube infinite term है, तो आगे x का पावर क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट। इनफाइनाइट हो गया तो मतलब हमारा जो सीरीज है वो डाइवर्ज होना चाहिए था, तो कन्वर्ज होने लग जाएगा, इसीलिए मॉड x क्या होता है, लेस देन वन होता है। ऐसे ही, और तीसरा पॉइंट, मतलब वो पॉइंट नहीं है, वो ऐसे ही ऑलवेज एक्सपेंशन में वन प्लस एक्स का पावर ऐसा बनाना है, ठीक है ना, मतलब एक टर्म क्या होनी चाहिए पहले वाली वन, फिर प्लस एक्स ऐसा बनाना है। वहाँ पे ऐसा नहीं होता था, यहाँ पे ऐसा बनाएँगे, ये हम याद रखेंगे ये वाला पॉइंट, ठीक है ना। मतलब जैसे तुम्हें बोल दे कि रूट थ्री का एक्सपेंशन लिख के बताओ, तो क्या करोगे, रूट थ्री को लिखोगे वन प्लस टू का पावर हाफ, ऐसा लिखोगे। अब दो बातें होनी चाहिए, एक टर्म वन होनी चाहिए जो हमने बना ली, लेकिन साथ ही साथ जो x का वैल्यू होना चाहिए वो लेस देन क्या होना चाहिए, वन। लेस देन वन होने का मतलब इसको यहाँ पे टू है, वन से बड़ा है तो टू कॉमन ले लो, टू कॉमन ले लो तो कितना बन जाएगा, रूट टू बाहर आ जाएगा, ये बन जाएगा one plus one by two का पावर वन बाय टू। अब इसका एक्सपेंशन लिखना हो तो लिख सकते हैं Root two one plus n x n है वन बाई टू एक्स भी है वन बाई टू प्लस फिर नेक्स्ट वाला n into n minus one by factorial two into x square x square है वन बाई टू का स्क्वायर तो ऐसा एक्सपेंशन लिखा जा सकता है। अपने को ये बहुत ज़्यादा नहीं आएगा एक्सपेंशन लेकिन हाँ कि मान लो ऐसा टर्म आ जाएगा कि पचास मतलब चार टर्म लिखो, पाँच टर्म लिखो तो ऐसा हम लिख सकते हैं। ठीक है ना? ये चीज़ क्लैरिफाई होनी चाहिए। जैसे एक एग्जांपल भी लेता हूँ मैं। क्या? कि ऐसा है, one minus two x square का पावर फाइव बाई टू या टू एक्स का पावर फाइव बाई टू, इसको write expansion up to four term ऐसा लिखना है, और वही टू एक्स का मोड जो है वो लेस देन क्या है, वन दिया हुआ है। हम कहते हैं क्या हो जाएगा, ओपन करते हैं तो बनेगा वन प्लस एन कितना है, five by two into x minus two x plus next one ये n five by two into five by two minus one upon factorial two x square minus minus two x का whole square. Next five by two five by two minus one five by two minus two upon factorial three minus two x का क्यूब, ऐसा लिखा जा सकता है। तो ये चीज क्लैरिफाई होना चाहिए कि ऐसा होता है, ठीक है ना। तो इसी में इस टाइप से ऐसा आगे बढ़ना हो तो आगे तक लिख सकते हैं अपने ऑलवेज। अब कुछ पॉइंट्स वैसे वो ज़्यादा बहुत काम तो नहीं आएँगे, लेकिन सीधा सोचते हैं अपने। क्या हमने देखा वन प्लस एक्स का पावर एन का एक्सपेंशन क्या होगा, one plus n x plus n n minus one by factorial two plus into x square plus n n minus one n minus two by factorial three x cube, ऐसा बन जाएगा। अब अगर यही होता वन माइनस एक्स का पावर एन वाला तो क्या होता, एक्स की जगह क्या रिप्लेस कर दो माइनस एक्स, तो क्या बनता one minus n x plus n n minus one by factorial two x square plus n n minus one, यहाँ माइनस आ जाता क्योंकि यहाँ माइनस, यहाँ पे माइनस डालते तो कोई फर्क नहीं पड़ता, यहाँ डालते तो ये n minus two by factorial three into x cube, alternate क्या आने लग जाता माइनस प्लस। ऐसे ही नेक्स्ट इसमें क्या कि वन माइनस एक्स का power sorry one plus x का पावर माइनस एन ऐसा होता। तो अभी क्या फ़र्क पड़ा? एन की जगह माइनस एन आ गया। एन की जगह माइनस एन आ गया तो ये बनता one minus n x plus यहाँ माइनस यहाँ माइनस तो ये minus n minus n minus one तो ये बन जाता n into n plus one by factorial two x square और ये वाला माइनस क्योंकि यहाँ माइनस ये माइनस ये माइनस तीन माइनस को बनाते n n plus one n plus two upon factorial three x cube. तो इसमें भी क्या आता है alternate minus plus. And fourth one minus x का पावर माइनस एन का एक्सपेंशन की बात करें तो इसमें अब यही वाले एक्सपेंशन में एक्स की जगह माइनस एक्स कर दे तो ये वाला प्लस ये वाला भी क्या बन जाएगा प्लस तो ये बनता one plus n x plus n n plus one by factorial two x square plus n n plus one n plus two by factorial three x cube ऐसा आपने लिख सकते थे। तो इसका मतलब इसके फ़र्स्ट और लास्ट वाले में सारे टर्म्स प्लस के आ रहे हैं अदरवाइज़ अल्टरनेट क्या आ रहा है? माइनस प्लस आ रहा है। ठीक है ना? तो ये टाइप की सीरीज़ को मतलब ये वाला मतलब याद हो तो ठीक है, नहीं याद हो तो भी चलेगा। जैसे तुमसे पूछा जाए कि बताओ वन माइनस एक्स का पावर माइनस टू तो ज़रूरी नहीं है कि ये याद होना चाहिए, हम तो उसी को फॉलो करेंगे। क्या? One plus n x, n कितना है? माइनस टू, एक्स कितना है? माइनस एक्स, ऐसा है। प्लस नेक्स्ट वाला एन कितना, एन एन माइनस वन, तो minus two minus two minus one upon factorial two minus x का होल स्क्वायर। नेक्स्ट वाला plus minus sorry minus two minus two minus one minus two minus two divide by factorial three minus x का क्यूब। आगे ये इनको सिंप्लीफाई करना हो तो क्या बन जाएगा? One plus two x plus, इसको सिंप्लीफाई करोगे तो ये आएगा three x square plus four x cube type का। तो ये टाइप का एक्सपेंशन रहता है इसमें, ठीक है ना। तो अब इसमें ये क्या कहते हैं, नेक्स्ट इसमें बात करते हैं कि इसी में एक्सपेंशन में सपोज क्या पूछ ले तुमसे, इसकी बात अब बाद में करेंगे। जैसे इसमें क्या पूछ लेते हैं ये ऐसा एक्सपेंशन है वन माइनस टू एक्स का पावर फाइव बाई टू और मॉड ऑफ़ टू एक्स क्या है? लेस देन वन बताओ इसका फिफ्थ टर्म क्या होगा? ठीक है ना? या सेवेंथ टर्म क्या होगा? ऐसा पूछ लेते हैं। तो हम क्या करेंगे ऐसे में? अब अपने को सेवेंथ टर्म लिखने का एक तो तरीका यही है कि इसका एक्सपेंशन लिखो, करते करते क्या आ जाएगा? सेवेंथ टर्म आ जाएगा। अब दूसरा तरीका क्या है? इसको नॉर्मली Binomial की तरह कंसीडर करो। लिखो वन माइनस टू एक्स का पावर कितना है? एन इसका सेवेंथ टर्म क्या हो जाएगा सेवेंथ टर्म ये हो जाएगा N C seven minus two x का पावर सेवन क्या ऐसा ही बनेगा? अब एन सी सेवन को ओपन कर लो तो ये बनेगा n factorial upon n minus seven factorial into seven factorial और ये आ जाएगा माइनस टू एक्स का पावर सेवन इसको सिंप्लीफाई करोगे तो ये n n minus one n minus two n minus three n minus four n minus five n minus six और यहाँ आ जाएगा divide by seven factorial into minus two x का पावर सेवन अब एन का वैल्यू कितना पुट कर दो? फाइव बाई टू क्योंकि एन हमारा कितना था? फाइव बाई टू तो इसमें पुट एन बराबर फाइव बाई टू तो हमारा क्या निकल आएगा? डायरेक्ट आंसर मतलब अलग से जनरल टर्म याद करने की ज़रूरत नहीं है। सीधा Binomial के हिसाब से जनरल टर्म लिख सकते हैं अपने। ठीक है ना?